या देवी सर्वभूतेषु शांतिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जय माता दी। नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। आइए जानते हैं नवरात्र का कलश उठाते समय किन बातों को ध्यान रखना चाहिए। नवरात्र देवी दुर्गा का महापर्व माना जाता है। नवरात्र के नौ दिन इनके अलग अलग स्वरूपों की पूजा की जाती है। इसके साथ ही सबसे पहले दिन लोग घरों में कलश का स्थापना करते हैं, जिसका अष्टमी एवं नवमी को विसर्जन किया जाता है। मान्यता है कि इस कार्य को पूरे विधि विधान से करना चाहिए, इससे माँ प्रसन्न होकर घर में सुख समृद्धि का वरदान देती है। लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि जैसे कलश स्थापना के ही जैसे कलश विसर्जन करते समय भी बहुत सी बातों का ध्यान रखना चाहिए। इस दौरान पूरे विधि विधान का ध्यान रखना चाहिए ताकि कोई भी भूल चूक न हो और देवी दुर्गा रुष्ट न जाए। तो आइए जानते हैं कैसे करना चाहिए कलश विसर्जन। अष्टमी एवं नवमी के व्रत संपन्न होने के बाद हवन और फिर कन्याओं को भोजन जरूर कराएं। अपनी हैसियत अनुसार कन्याओं को भेंट दे। कन्याओं में से किसी एक का कन्या भगवती के नौ अवतारों का एकीकृत स्वरूप मानते हुए उनका विशिष्ट पूजन करें। कन्या पूजन के बाद देवी भगवती का सब परिवार ध्यान करके क्षमा याचना करे कि हे देवी, हम मंत्र पूजा विधान कुछ नहीं जानते, अपनी सामर्थ्य अनुसार और अल्प ज्ञान से हमने आपके व्रत रखे हैं, कन्या पूजन किया है। हे देवी, हमको, हमारे परिवार को, कुल को अपना आशीर्वाद प्रदान करो। इस घर में सदैव विराजमान रहो। हमको सुख समृद्धि, विद्या, बुद्धि, विवेक, धन, यश प्रदान करो। इसके बाद देवी सुक्तम का पाठ करते हुए इस मंत्र का रूप से जाप करें। या देवी सर्वभूतेषु शांतिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करें। इसके बाद कलश विसर्जन के लिए हींग क्लीं चामुंडाय विचे का ध्यान रहे कि कलश को उठाते समय इस मंत्र का जाप करते रहें। नारियल को अपने माथे पर लगाएं और नारियल, चुनरी आदि अपनी माँ, पत्नी, बहन की गोद में रखिए। इसके बाद कलश लेकर आम के पत्तों से कलश के जल को अपने घर के चारों कोनों पर छिड़किए। ध्यान रहे कि सबसे पहले रसोई घर में छिड़के, क्योंकि माना जाता है कि यहाँ लक्ष्मी जी का वास होता है। इसके बाद अपने शयन कक्ष में, स्टडी रूम में, ड्राइंग रूम में, अंत में घर के प्रवेश द्वार पर छिड़किए, लेकिन बाथरूम में जल का छिड़काव ना करें। कलश के जल को तुलसी के गमले में अर्पण कर दें। जो सिक्का कलश में डाला हो उसे अपने तिजोरी में रख ले, उसको कभी खर्च ना करें। कलश और अखंड ज्योत के दीपक पर बंधे कलावे को अपने हाथ या बाजू पर बांध सकते हैं और गले में भी पहन सकते हैं। यह देवी का सिद्ध रक्षा कवच कहलाता है, जो हर मुसीबत में रक्षा करता है।
कवच सूत्र बांधते हुए जो भी देवी का मंत्र याद है उसका उच्चारण करते रहें। यह सूत्र घर के सब सदस्य पहन सकते हैं। इस तरह नवरात्र व्रत का परायण संपन्न होता है। अष्टमी और नवमी से व्रत का परायण करने वाले इस विधि से कलश विसर्जन करेंगे तो उनको बेहद लाभ प्राप्त होगा। बता दें कि अष्टमी या नवमी तिथि को व्रत परायण करने वाले अखंड ज्योति को विजयदशमी के पूजन तक प्रज्वलित रखना चाहिए, क्योंकि धार्मिक मान्यताओं के अनुसार विजयदशमी विजयदशमी को भगवान राम ने अपराजिता देवी का पूजन किया था। तो भक्तजन, ये थी कलश विसर्जन से जुड़ी जानकारी। आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जानकारी प्राप्त करने के लिए आप सभी का धन्यवाद। नमस्कार, जय माता दी।